नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी, उसके बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। और आप लोगों को एक और बात बता देता हूँ, अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक से ज़रूर पढ़िए अगर आप लोग सिविल सर्विस और स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं। और जब स्टेट PCS कहा जाता है तो इसमें आप देखिए सभी स्टेट के जो PCS एग्जाम होते हैं ना, वो भी कवर हो जाते हैं। जैसे आप देखिए आपका MPPSC, Bihar PCS, Rajasthan, Chhattisgarh PCS या उत्तर प्रदेश PCS, महाराष्ट्र PCS. आप देखते हैं कि सिविल सर्विस की तरह आपकी स्टेट भी अपने यहाँ PCS का एग्जाम करवाते हैं। और फिर आप लोग जानते हैं कि इतिहास से तो आपके वनडे एग्जाम में भी क्वेश्चंस आते हैं, फिर चाहे वो आपके स्टेट लेवल के हों या आप देखिए कि आपका सेंट्रल लेवल के हों एग्जाम। तो आज हम लोग, आज की जो क्लास रहेगी आपकी, इसमें भारत में जो सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन हुए हैं उस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे। और इन सभी क्लासों के लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes. और इसमें आपने देखा होगा कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं, मध्यकालीन भारत का इतिहास भी कवर किया हुआ है। अब आप देखिए आधुनिक भारत का इतिहास चल रहा है, ये जैसे ही खत्म होगा तो हम लोग संविधान पर बात करेंगे, भूगोल पर भी बात करेंगे, और भी जो आपके प्रीलिम्स में जो सब्जेक्ट है ना सिलेबस में, उन्हें भी हम लोग कवर कर लेंगे। और इसी प्लेलिस्ट सूची में सभी आपकी क्लासें डली रहेंगी, तो वहाँ जाकर आप लोग क्रम से देख सकते हैं। और ये क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी और देखिए मुख्य परीक्षा में भी आपका बेस मजबूत करेंगी। देखिए धार्मिक सुधार और सामाजिक सुधार कहने का मतलब आंदोलन, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कुछ समाज में बुराई दिखती हैं कुछ लोगों को और कुछ कमियां दिखती हैं, उन्होंने उन्हें दूर करने के लिए सुधार किए जाते हैं, सुधार करने की बात की जाती है। और आप सभी जानते हैं कि कुछ लोगों को वो जो कमियां होंगी वो आप देखिए कि अच्छी लगती होंगी। जैसे आप देखिए कि पहले आपने देखा होगा सती प्रथा हुआ करता था, बाल विवाह हुआ करते थे, लेकिन आपने देखा है कि जब पढ़ाए लिखे हो गए लोग, जागरूक होने लगे, और आप देखिए अंग्रेज जब हमारे यहाँ आए तो अंग्रेजों से कुछ हम लोगों ने शिक्षा ली, सीखी, उनकी शिक्षा से हम लोगों ने साइंस एक तरह से आप देखिए हम लोगों ने समझा। तो कुछ लोग इसे सुधार करने की, सती प्रथा को रोकने की बात करने लगे, बाल विवाह पर रोक लगाने की बात करने लगे।
और आप देखते हैं कि पशु बलि दी जाती थी, उस पर रोक लगाने की बात होने लगी। तो इसका कुछ लोग विरोध करने लगे क्योंकि क्योंकि वो लोग इसे अच्छा मानते थे। और इसमें आप देखेंगे कि आपका भारत में सामाजिक और आर्थिक सुधार आंदोलन का उदय क्या कैसे हुआ और इसका स्वरूप क्या रहा है, इसकी उपलब्धियाँ क्या रही हैं, तो उन पर भी बात करनी चाहिए हमें। और सांस्कृतिक आंदोलन भी हुए, उन्हें भी देखेंगे हम लोग। तो भारतीय इतिहास में 19वीं सदी के पूर्वार्ध का काल सामाजिक व सांस्कृतिक जागृति के उदय के काल में के रूप में जाना जाता है। और इस काल का तक यूरोप के आधुनिक विचारों का प्रभाव छन छन कर भारत में आने लगा। जो आप देखेंगे आधुनिक विचार थे वो भी अब कहाँ भारत में आने लगे। अब आप सोच सभी जानते हैं कि जब भारत में बाहरी यूरोपीय आएंगे तो वो भी तो यहाँ यहाँ आकर कुछ विचार देंगे अपने, उनसे भी तो हम लोग कुछ सीखेंगे। और साथ ही भारतीय नवशिक्षित वर्ग यानी कि जो नया शिक्षित वर्ग था वो यूरोप के तर्कवाद, विज्ञानवाद और मानववाद से प्रभावित था। अब आप देखिए किसी ने कहा कि सती प्रथा अच्छी है तो लोग तर्क करने लगे कि कैसे अच्छी है, वैज्ञानिक के दृष्टि से सोचने लगे। आप समझ रहे हैं? अंग्रेजों द्वारा भारत में फैलाए जा रहे उपनिवेशिक सांस्कृतिक प्रभुत्व के विरोध में प्रबुद्ध भारतीयों में तीव्र प्रतिक्रिया हुई और उन्होंने इस संदर्भ में दो लक्ष्य निर्धारित किए। एक तो सांस्कृतिक प्रभुत्व के कारणों का पता लगाना और दूसरा भारतीय समाज में व्याप्त दुर्बलताओं और कमजोरियों को दूर करना। पहले लक्ष्य के, के अंतर्गत उपनिवेशिक सरकार द्वारा प्रसारित की जा रही है आंग्ल शिक्षा नीति, ईसाई मिशनरियों द्वारा धर्मांतरण के लिए किए जा रहे तीव्र प्रयास और यूरोपीय विद्वानों द्वारा किया जा रहा भारतीय अतीत की दुर्बलताओं का प्रचार और ब्रिटिश आर्थिक सामाजिक आवश्यकताओं के अनुसार भारतीय समाज में हस्तक्षेप को समझने का प्रयास किया गया। और इन बुद्धिजीवियों ने जल्द ही यह समझ लिया कि प्रगतिशील पश्चात संस्कृति से सामना करने के लिए सुप्तावस्था में पड़े भारतीय समाज में आधुनिकता के तत्वों का समावेश करना पड़ेगा। ये तो वैसे ही बात है। आप देखिए अंग्रेजों के पास आप देखिए बम गोली बारूद आ चुके और हम लोग तीर कमान से लड़ें, हम लोग डंडों से लड़ें, तो आप देखिए कितना हम लोग जीत पाएंगे। हमें भी तो उनकी तरह सोचना पड़ेगा, उनकी तरह टेक्नोलॉजी विज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़ना होगा। तो यही हुआ उस समय। और आप देखिए कि दूसरा दूसरा लक्ष्य था भारतीय समाज में व्याप्त दुर्बलताओं को दूर करने के लिए भारतीय जनता में जागरूकता चेतना का प्रसार करना। इन दुर्बलताओं में व्याप्त रूढ़ियां और अंधविश्वास, असंतोष की भावना, शासक वर्ग को देवीय उपहार मानना, मूर्ति पूजा, बहुदेववाद आदि प्रमुख थे। हमारे देश में अभी भी आप देखिए अंधविश्वास पर कुछ समय पहले आपने देखा होगा एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या कर दी गई थी अंधविश्वास के चक्कर में। गांव के लोगों से कहा कि आपके यहाँ शांति फैली हुई है, अगर आप सभी शांति चाहते हैं तो इस परिवार को मार दीजिए। उन गांव वालों ने मिलकर मार भी दिया है। और अभी भी इस तरह के तमाम अंधविश्वास फैले हुए हैं। और आप देखिए उस समय शासक को क्या मान लेता था कि भगवान ने ही इसे भेजा हुआ है। हम लोग मूर्ति पूजा करते हैं, अभी भी करते हैं। और ये आप देखिए कि हजारों साल का इतिहास रहा है, तो इतने आसानी से हटने वाला भी नहीं है। इन दुर्बलताओं को दूर करने के लिए सामाजिक धार्मिक सुधार कार्य अनिवार्य हो गया, यानी कि सामाजिक धार्मिक सुधार की आवश्यकता पड़ी। एक और पश्चात पाश्चात्य सभ्यता के आलोक में भारतीयों में नई चेतना व समाज के प्रति आलोचनात्मक दृष्टिकोण का विकास हो रहा था, तो दूसरी ओर भारतीय जनता में औपनिवेशिक संस्कृति की वास्तविकताओं के प्रति गहरा रोष यानी कि गुस्सा उत्पन्न होता जा रहा था। और भार, भारतीय बुद्धिजीवी वर्ग अब भली भांति समझने लगे थे कि अंग्रेजों द्वारा प्रसारित प्रचारित प्रसारित सारे सांस्कृतिक उत्थान कार्य औपनिवेशिक हितों की पूर्ति के लिए है, यानी कि ये अपनी पूर्ति के अपने लाभ के लिए सभी कर रहे हैं काम। और यह वैचारिक विरोध रुडयार्ड किपलिंग की श्वेत व्यक्तियों की बोझ के सिद्धांत के विपरीत जन्मा था, जिसमें कहा गया था कि अंग्रेजी राज, इस सिद्धांत को जरूर याद रखिएगा। इसमें क्या कहा गया था? इसमें कहा गया था कि अंग्रेजी राज अंग्रेजी राज की स्थापना एक पवित्र मिशन के तहत भारत में की गई, जिसका उद्देश्य असभ्य जंगली और बर्बर भारतीयों को सभ्य बनाना। इनका ये सीधा सा कहना था कि हम लोग यहाँ आए हुए हैं, जो हम ये मिशन चला रहे हैं, इसका सीधा सा उद्देश्य ये है कि जो भारतीय असभ्य हैं, जंगली हैं, बर्बर हैं, उन्हें सभ्य बनाना है। यानी कि कहने का मतलब है कि हमें वो असभ्य समझते थे, जंगली समझते थे, बर्बर समझते थे। और आप देखेंगे यूरोप में विस्फोटित हुए नवीन विचारों के विक्षोभ ने भारतीय संस्कृति में एक नई चेतना को आधार प्रदान किया और इसी चेतना ने भारतीयों में पुनर्जागरण की भावना का संचार किया और उन्हें अपने देश के भूतकाल को परखने के लिए प्रेरित किया। और यह एक ऐतिहासिक तथ्य है, 19वीं शताब्दी के बिखरे हुए भारत में यह चेतना देश के सभी भागों में उभरी। साधन के स्तर पर भिन्न भिन्न विचार होने के बावजूद उद्देश्यों के स्तर पर 19वीं सदी के सभी बुद्धिजीवी इस बात पर सहमत थे कि सामाजिक धार्मिक सुधारों को की तत्काल आवश्यकता है। प्रवृत्तियां देखें तो सामाजिक सांस्कृतिक सुधारों के अंतर्गत भारतीय जनता के दुर्बल पक्षों को दूर कर उन्हें सांस्कृतिक रूप से मजबूत करने का प्रयास आरंभ किया गया। इसके लिए भारतीय जनता को जागृत करना यानी कि जागरूक करना पहली आवश्यकता थी। और आप देखेंगे परिस्थितियों में व्याप्त रूढ़ियों, कुरीतियों, अंधविश्वासों आदि को दूर करने के लिए सामाजिक सुधार के प्रयास प्रारंभ किए गए। चूंकि समाज धर्म से पूरी तरह आबद्ध था और ऐसे में धार्मिक सुधार सुधारों को भी लक्षित किया गया। यह कार्य दो स्तर पर प्रारंभ हुए। एक तरफ उच्च वर्गीय प्रबुद्ध भारतीयों ने सामाजिक धार्मिक क्षेत्रों में व्याप्त बुराइयों को दूर कर एकजुटता और राष्ट्रीय चेतना फैलाने का कार्य किया। दूसरी तरफ आप देखेंगे निचली जातियों ने अपने अधिकारों की मांग हेतु तथा मांग मानव के लिए गरिमामय गरिमामय जीवन जीने के अधिकारों के पिता प्राप्ति हेतु स्वयं जा, जातिगत सुधारों का कार्य प्रारंभ किया। दोनों स्तर पर भिन्न विभिन्न धर्मों में कई प्रवृत्तियां देखी गई। और आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा है ना, आप लोग प्राचीन भारत पढ़े हैं, मध्यकालीन भारत पढ़े हैं, तो आप सभी जानते हैं कि क्या क्या कमियां थीं।
प्रथम प्रवृत्ति की अगर बात करें तो पश्चातीकरण करण समर्थक, ऐसे लोगों का समूह जो सामाजिक धार्मिक सुधारों में पश्चिमी ज्ञान, लोकतांत्रिक मूल्यों, शिक्षा तथा साहित्य को आधार मानते थे और इस वर्ग के बुद्धिजीवियों ने पश्चिम का अंधानुकरण नहीं किया, बल्कि अपने समाज की आवश्यकता अनुसार पश्चिमी मूल्यों तथा मानववाद, तर्कवाद आदि का सहारा लेकर सामाजिक बुराइयों को दूर करने का सार्थक प्रयास किया। यानी कि जो हमारे लिए अच्छे थे उनको हम लोगों ने लिया, ऐसा नहीं कि आग बंद के हम करके हम लोगों ने सभी वहाँ की आप देखिए कि एक तरह से आवश्यक जो भी वहाँ सुधार हुआ था या जो भी था उसे लेकर शामिल कर लिया। तो हम लोगों ने अपने हिसाब से एक तरह से वो आप लोगों ने संविधान में पढ़ा होगा ना, कई लोग कह देते हैं कि भारतीय संविधान उधार का थैला है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम लोगों को हमारे संविधान, हम लोगों ने सभी देशों का अध्ययन किया, सभी देशों के संविधान का, लेकिन हम लोगों ने उन चीज़ों को अपने देश के लिए लिया, उसमें सुधार करके संशोधन करके लिया जो हमें आवश्यकता थी। इनमें raja ram Mohan roy का brahmo samaj, देवेंद्र नाथ टैगोर का तत्वबोधिनी सभा, ये भी आप लोग याद रखिएगा कौन किससे जुड़ा हुआ है, क्योंकि कई बार इससे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। सैयद अहमद खान का अलीगढ़ आंदोलन आदि प्रमुख थे। इनके प्रयासों से नारी मुक्त के क्षेत्र में सराहनीय कार्य हुए। उदाहरण के लिए विधवा विवाह अधिनियम, सती प्रथा, बाल विवाह विरोध अधिनियम और स्त्री शिक्षा आदि की बात की गई है। आप लोग प्राचीन भारत में जाइए, अभी भी अगर आप देखिए कि हम लोग 21वीं सदी की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी भी आप देखिए स्त्री शिक्षा पर कितनी जोर दिया जाता है, कितना इस पर ध्यान दिया जाता है, आप सभी जानते हैं। बाल विवाह अभी भी आप देखिए होते हैं, तो आप देखिए उस समय क्या होता होगा। उस समय तो हमारे पास स्वतंत्र सरकार नहीं थी, स्वतंत्र न्यायपालिका नहीं थी, कोई स्वतंत्र पुलिस व्यवस्था नहीं थी। सती प्रथा, आप देखिए किसी किसी पत्नी, किसी महिला का अगर पति की डेथ हो जाती है तो उसे जबरदस्ती उसी की चिता में जला दिया जाता था। विधवा विवाह, आप देखिए कि अगर कोई महिला का पति की डेथ हो जाती है तो वो आगे विवाह नहीं कर सकती थी, तो उसमें सुधार की बात हुई कि वो विधवा भी विवाह कर सके। और आप देखिए कि बाल विवाह होते थे, तो आप देखिए बहुत से वो ग्यारह बारह साल में अगर किसी का पति आप देखिए कि डेथ हो गई उसकी, तो वो जिंदगी भर आप देखिए विधवा रही है। तो इन्हीं सब की बात हुई है। दूसरी प्रवृत्ति देखें तो पुनरुत्थानवादी आंदोलन के नाम से जानी गई। इसमें आर्य समाज, थियोसॉफिकल सोसाइटी, वहाबी आंदोलन आदि प्रमुख थे। इन्होंने भारतीय संस्कृति, धर्म, दर्शन, प्राचीन साहित्य, गौरवमय इतिहास आदि को केंद्र में रखते हुए भारतीय सभ्यता का गौरव गान किया। और इन्होंने सुप्त अवस्था एवं जड़त्व के घेरे में बंधी भारतीय जनता में आत्मसम्मान, स्वदेश प्रेम की भावना जगाकर उन्हें एकजुट करने का प्रयास किया। औपनिवेशिक सांस्कृतिक प्रभुत्व के विरुद्ध तार्किक आधार पर भारतीय संस्कृति का पक्ष लिया। दो संस्कृतियों के संघर्ष में स्थानीय, क्षेत्रीय व राष्ट्रीय आधार पर भारतीयों का मनोबल सदैव ऊंचा रखा और इनकी सभी बड़ी विशेषताएं देसी साहित्य, देसी भाषा आदि का प्रयोग किया गया था, जो आप देखेंगे जनता को ज्यादा आत्मीय प्रतीत हुआ। और कालांतर में यह प्रवृत्ति गर्म पंथ का आधार बनी। दूसरी तरफ अपनी सीमाओं के कारण सांप्रदायिकता का आधार भी बनी है।
फिर आप देखेंगे कि तीसरी प्रवृत्ति यथा स्थितिवादी कहलाती है और इसमें भारतीय संस्कृति की चली आ रही परंपराओं को यथावत रखने का प्रयास किया गया और इस वर्ग में बैठे सरकार द्वारा किए जा रहे सुधार कार्यों के साथ साथ भारतीय सुधारकों द्वारा किए गए सुधारवादी परिवर्तनों का भी विरोध किया। जैसा कि आपको बताया भी है, कुछ आप देखिए सुधार करने की बात करते थे, कुछ इसके ना सुधारने की बात करते थे, तो उन्हीं की बात हो रही है। उदाहरण के लिए सती प्रथा के विरोध में राधाकांत देव द्वारा रचित धर्मसभा प्रगतिशील विचारों के दृष्टिकोण से भले ही यह प्रवृत्ति रूढ़िवादी दिखाई देती हो, लेकिन आम जनता में यह प्रवृत्ति लोकप्रिय थी। आम जनता इसे मानती थी, सही भी मानती थी कि अगर देखिए सती प्रथा हो रहा है तो उसका मतलब आप देखिए कि सही हो रहा है, समझ रहे हैं। सती प्रथा के विरोध विरोध में राधा देव द्वारा रचित धर्मसभा, तो ये भी आप देखिएगा। और आप सभी जानते हैं कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो वैसे ही आप देखें कुछ अभी भी आप देखें किसी धर्म में आप लोग सुधार की बात कीजिए, एक पक्ष आप देखिए उसका सपोर्टर मिल जाएगा, दूसरा उसका विरोधी मिल जाएगा। अगर हम लोग इसकी स्वरूप की बात करें तो भारतीय सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के का समाज के साथ साथ धर्म से भी अंतर संबंध था, क्योंकि समाज के प्रत्येक क्षेत्र में धर्म का व्यापक प्रभाव था। और उस समय तो आप देखिए और ज़्यादा था, लोग हिंदू धर्म के हिंदू रीति रिवाज से चलते थे, उन्हें जिस तरह से आप देखिए उनके धर्म गुरुओं ने शिक्षा दे दी, बता दिया, वैसे ही चलते थे। मुस्लिम धर्म गुरुओं ने जो शिक्षा दी वो सही है गलत है, और आप देखिए तो उसी हिसाब से चलते थे। सामाजिक परंपराओं यथा वैवाहिक नियमों, स्त्री के प्रति कठोर व्यवहार, जाति प्रथा जैसी कुरीतियों कुरीतियों, आडंबर पूर्व वैदिक आयोजन आदि में धर्म का व्यापक हस्तक्षेप था और इन धार्मिक रूढ़ियों को तोड़ने में आधुनिक पश्चिमी ज्ञान का सहारा लिया गया है। और हमसे आगे वो लोग सोचने लगे थे इस क्षेत्र में। इस ज्ञान के प्रभाव में भारतीय समाज में सुधार के प्रयास किए गए और जिसे भारतीय नवजागरण की संज्ञा दी गई। और यद्यपि ये यूरोपीय पुनर्जागरण के समक्ष बहुत सीमित प्रभाव प्रभाव उत्पादक रहा, किंतु तत्कालिक भारतीय समाज में इसका प्रभाव धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक लगभग सभी क्षेत्रों में पड़ा। इन सभी क्षेत्रों में सुधार का स्वरूप उपयोगितावादी एवं व्यवहारिक बना रहा। एक बात और आपको बताता हूँ, देखिए अभी भी हमारे देश में आप देखिए कई ऐसे धर्म गुरु बाबा मिल जाएंगे आपको हर धर्म में, जो कहेंगे कि हम कैंसर का इलाज ठीक कर देते हैं, ये कर देते हैं, ये करिए वो करिए। लेकिन आप देखिए कि अगर आप लोग विदेश में जाए कहीं तो वो इस तरह के चक्कर में नहीं फंसते हैं, वो जल्दी से जल्दी डॉक्टर के पास जाते हैं, उसका इलाज करवाते हैं। वो साइंसवादी एक तरह से आप देखिए ध्यान देते हैं और हम लोग इसी के चक्कर में ऊपर पहुंच जाते हैं। मानव जीवन को केंद्र केंद्र में रखकर तर्कवाद, बुद्धिवाद, वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाते हुए उसे सुखमय बनाने का प्रयास किया गया। अब आप देखिए कोई किसी ने कह दिया कि इस तरह का है, तो आपके पास कुछ तर्क तो होना चाहिए कि ये कैसा है आखिर। यही तो आप देखिए तर्क है। किसी ने बोला ये सही है तो उसके आप देखिए कैसे सही है, और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखना। अब आप देखिए कि कई लोग पीपल के पेड़ के लिए, आपने सुना भी होगा, कहते हैं कि पीपल के पेड़ पर भगवान निवास करते हैं, कोई कहता है भूत निवास करते हैं, भूत प्रेत आत्मा है, इसलिए नहीं काटना चाहिए। लेकिन उसे हम लोग साइंस की दृष्टि से देखें तो माना जाता है कि ये देखिए आप लोग 24 घंटा ऑक्सीजन देता है तो इसलिए नहीं काटना चाहिए। तो साइंस की दृष्टि से भी आप देख रहे हो उसे, लेकिन सोचा आपने तब तो ये समझ में आया। सामान्य तौर पर सुधारकों ने पारलौकिक जीवन के स्थान पर इसी जीवन प्रगति व सुधार पर बल दिया। धर्म व दर्शन का अध्ययन मानवीय कल्याण को ध्यान में रखकर किया गया और उपयोगितावादी दृष्टिकोण होने के बावजूद सुधार कार्य मूलतः धार्मिक क्षेत्र में ज्यादा प्रभावी रहा और सामाजिक ढांचे में परिवर्तन या मौलिक क्रांति लाने का प्रयास नहीं किया गया। और इन सुधार कार्यों के लिए विभिन्न माध्यम अपनाए गए, जैसे आंतरिक सुधार कार्य जिसमें समाज समाज को स्वयं स्फूर्त व जागृत करने पर बल दिया गया। दूसरा कानून द्वारा सुधार जिसमें राज्य के सहयोग द्वारा सुधार पर बल, जैसे सती प्रथा कानून अठारह सौ उनतीस, इसे भी याद रखिए, विधवा विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, सती प्रथा कानून अठारह सौ उनतीस के अंतर्गत अब आप देखिए सती प्रथा पर रोक लगा दी गई, विधवा विवाह को आप देखिए पुनः विवाह कर सकती थी, ये अठारह सौ छप्पन। तीसरा संस्थापक स्तर पर प्रतीकात्मक बदलाव लाने का प्रयास। चौथा सामाजिक कार्यों के द्वारा सुधार किया गया। इन सुधार कार्यों का स्वरूप मूलतः मध्यवर्गीय तथा शहरी बना रहा, वहीं जातिगत आंदोलनों का स्वरूप मूलतः क्षेत्रीय व ग्रामीण बना रहा। और कुल मिलाकर आंदोलन का स्वरूप प्रगतिशील, लोकतांत्रिक और आधुनिक मूल्यों को समायोजित किए हुए था, जो कालांतर में न केवल राष्ट्रीय एकता का आधार बना बल्कि इसने राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सामाजिक धार्मिक आंदोलनों के परिणाम, उपलब्धि और सीमाएँ। सबसे पहले परिणाम देख लीजिए। आप देखेंगे 19वीं शताब्दी के सुधार आंदोलनों ने कई प्रवृत्तियों को जन्म दिया। एक प्रवृत्ति के रूप में आधुनिक पश्चिमी ज्ञान का अनुसरण कर पश्चात पश्चात ज्ञान समर्थक भारतीयों ने भारत में व्याप्त सामाजिक धार्मिक कुरीतियों, मूर्ति पूजा, बहुदेववाद, धार्मिक आडंबर, नारी के प्रति कठोर कुरीतियों, जाति प्रथा आदि का प्रखर विरोध किया। और आप देखें पश्चिमी उदारवादी मूल्यों ने संवैधानिक ढांचे, लोकतांत्रिक मांगों, प्रशासनिक राजनीतिक अधिकारों आदि के प्रति भारतीयों में चेतना यानी कि जागरूकता पैदा की। और इन्होंने विभिन्न संगठनों के निर्माण और अखिल भारतीय संपर्कों के माध्यम से राष्ट्रीयता की भावना का सूत्रपात भी किया। बुद्धिवाद, तर्कवाद, विज्ञानवाद के मूल्यों की महत्ता को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो रही घटनाओं के आलोक में देशवासियों के सम्मुख प्रस्तुत किया। और पश्चिमी विचारकों के भारत विषय विषय ज्ञान के प्रचार के प्रति raja ram Mohan roy जैसे विख्यात मनीषियों ने एक आलोचना आलोचनात्मक दृष्टिकोण विकसित किया। इन विद्वानों ने भारतीय ज्ञान विज्ञान, दार्शनिक विवेचन परंपराओं आदि के प्रति जहां सकारात्मक दृष्टिकोण प्रस्तुत किया है, वही आलोचनात्मक रवैया अपनाकर भारतीयों के प्रति के मन में व्याप्त रूढ़ियों को भी दूर करने का प्रयास किया। और आप देखिए, जब आपकी अपनी सोच नहीं होगी तो आप लोगों को सामने वाला जो कह देगा वही सही लगेगा। आपको ये मालूम नहीं होगा कि उसमें कुछ कमियां हैं कि आप देखिए कि अच्छाइयाँ हैं या बुराइयां हैं। आप सभी जानते हैं कि देखिए हर व्यक्ति में कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ बुराइयाँ होती हैं, हर धर्म में आप देखिएगा तो उसी की बात होती है। और दूसरी प्रवृत्ति के रूप में भारतीय अतीत के गुणों को आधार मानने वाले आंदोलनों ने भारतीय संस्कृति का धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक व सांस्कृतिक विशेषताओं का समग्र विश्लेषण प्रस्तुत कर कर भारतीयों के मन में आत्मसम्मान और आत्मगौरव की भावना जगाने की कोशिश की। अगर इसकी उपलब्धियों की बात करें तो इन सुधार आंदोलन को महत्व की महत्वपूर्ण उपलब्धियों में नारी शिक्षा और जातिगत सुधार के क्षेत्र में किए गए सार्थक प्रयासों को लिया जा सकता है। महिलाओं को शिक्षा क्षेत्र, सार्वजनिक जीवन में भागीदारी और व्यक्तिगत आत्मनिष्कर्ष आदि में योगदान देकर प्राचीन काल में शोषित पिछड़ी जातियों के मौलिक अधिकारों की मांग और अधिकारों की प्राप्ति के लिए संगठन निर्माण करने का महत्वपूर्ण योगदान दिया। अब आप देखिए कि राजा, राजा के बाद राजा का पुत्र ही राजा बनेगा। अब आप देखिए इस पर भी तो ये भी हट रहा है। अब आप सोचिए कि कोई भी चुनाव लड़िए, आप अभी की वर्तमान की बात कर रहा हूँ, तभी से आप देखिए न्यू डलनी शुरू हुई। पहले तो आप देखिए निचली जातियों को आप देखिए उनके काम तय कर दिए जाते थे कि इनका काम ये रहेगा, इनका काम ये रहेगा। और आप देखिए महिलाओं के साथ कितना भेदभाव आज के समय में। आप सोचिए अगर इतना भेदभाव है तो आज़ादी के पहले क्या स्थिति रही होगी, आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। आज भी आप देखिए निचली जातियों के कई जगह से घटनाएं आती रहती खबरें कि उन्हें आप देखिए घोड़ी पर नहीं चढ़ने दिया जाता है, उनका सिर मुड़वा दिया जाता है, उन्हें आप देखिए अगर कहीं पानी पी लेते हैं तो उस पा, उस कुएं से धुलवाया जाता है उनसे। तो तरह तरह के भेदभाव अभी देखते हैं तो उस समय तो अलग ही बात रही हुई। इन आंदोलनों में राष्ट्रीय आंदोलन के लिए एक आधार तैयार किया जो कालांतर में औपनिवेशिक ताकतों के लिए महत्वपूर्ण चुनौती रहा। और जहां पाश्चात्यकरण सुधारों के प्रभाव में नरमपंथी आंदोलन का विकास संभव हुआ, वहीं गर्मपंथी विचारधारा के उदय में संभवतः पुनरुत्थानवादी सुधारकों की प्रेरणा विद्यमान रही। आगे जाकर हम लोग पढ़ेंगे गर्मपंथी और नरमपंथी के बारे में। गर्मपंथी सीधा सा कहने का मतलब है कि गुस्से वाले, डरा धमका के अपना काम करना, और नरमपंथी मतलब अपना लेटर लिखिए, कोई काम करवाना है हाथ जोड़ लीजिए, समझ रहे हैं, तो उन्हीं की बात हो रही है। अब भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु देखिए, ये गर्मपंथी ही कहलाएंगे। ये अगर काम नहीं कर रहा है कोई तो ठोक दीजिए।
सीमाएं देख लीजिए, कुछ इसकी सीमाएं भी हैं। और आप देखेंगे कि 19वीं शताब्दी के सामाजिक सामाजिक सुधार आंदोलन की व्यापक उपलब्धियों के बावजूद इनकी कुछ सीमाएं भी हैं। पश्चिमी शिक्षा व आधुनिक मूल्यों का प्रभाव मूलतः शहरी व धनाढ्य वर्ग पर पड़ा, यानी कि आप देखिए जो शहरी सिटी के लोग थे और जो अमीर थे उन्हीं पर इनका प्रभाव पड़ा। और अतः सुधार कार्यों का विस्तार क्षेत्र सामान्यतः शहरी क्षेत्र और उसका चरित्र मध्यवर्गीय ही रहा। इसका कारण स्वविवेक अपनी सामाजिक आवश्यकताओं और ब्रिटिश संबंधों आदि को केंद्र में रखकर सुधारों के क्षेत्र में क्षेत्र व उद्देश्य तय किए गए। ब्रिटिश नीतियों यथा संवैधानिक मूल्यों, राजनीतिक सुधारों, तर्कवादी चिंतन आदि तत्वों में उन, उसका अटूट विश्वास रहा और परिणाम स्वरूप भारतीय समाज की वास्तविकताओं से परिचित होते हुए भी विरोध नहीं किया गया, बल्कि तत्कालिक समय में गरिमामय जीवन की प्राप्ति हेतु चल रहे जातिगत आंदोलनों को भी नेतृत्व प्रदान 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 नहीं किया। और आप देखेंगे कि बल्कि तत्कालिक समय में गरिमामय जीवन की प्राप्ति हेतु चल रहे जातिगत आंदोलनों को भी नेतृत्व प्रदान नहीं किया गया और जिससे यह आंदोलन एक समानांतर आंदोलन के रूप में उभरा और राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भी इसमें अपनी पृथक स्थिति बनाए रखी। पुनरुत्थानवादी प्रवृत्ति के सुधारकों द्वारा किए गए धार्मिक गतिविधियों ने कालांतर में कट्टर रुख अपनाया, जिससे सांप्रदायिकता का स्वरूप धारण किया। उदाहरण के लिए आर्य समाज व वहाबी आंदोलन द्वारा क्रमशः हिंदू व मुस्लिम धर्म सुधार हेतु किए गए कार्य कालांतर में सांप्रदायिक दंगों में परिवर्तित हो गए। तो ये भी देखने को मिलेगा। यानी कि आप देखिए कोई भी आंदोलन हो रहा है तो उसके कुछ फायदे भी रहेंगे, उसके कुछ नुकसान भी रहेंगे। तो ये नुकसान की बात हो रही है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाए तो आप लोग जरूर बता सकते हैं। ये आंदोलन मुख्यतः नारी मुक्ति और जातिगत सुधार के अलावा समाज के अन्य सुधारों पर मौन रहा। यह नारी मुक्त मुक्ति के विभिन्न प्रश्न जैसे सती प्रथा, विधा विधवा विवाह, पर्दा प्रथा मुख्यतः कुलीन वर्ग की महिलाओं से ही संबंधित थे, न कि निम्न वर्गीय महिलाओं से। निम्न वर्गीय महिलाओं का शोषण सुधारों पर विशेष बल नहीं दिया गया। यानी कि आप देखिए गरीब निचले तबके के लोग अभी भी छूटे रहे इससे। और फिर आप देखिए परिणाम स्वरूप अखिल भारतीय स्तर पर जनता को संगठित करने और अखिल भारतीय स्तर पर राष्ट्रवाद जगाने की दिशा में इसका प्रत्यक्ष योगदान सीमित रहा। तो ये भी कहानी रही इसकी। चलिए, तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखिएगा। अब आप देखिए सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलन देख लीजिए। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में पश्चिम पाश्चात्य संस्कृति के कारण पुरातन और मध्ययुगीन परंपराओं को भारी धक्का लगा और प्रत्येक दिशा में पाश्चात्य संस्कृति भारतीय संस्कृति को चुनौती दे रही थी और इस कारण भारतीयों को अपने विचारों और परंपराओं का विश्लेषण करना पड़ा, उनके बारे में सोचना पड़ा और पश्चात संस्कृति के कारण अब उन्होंने रूढ़ियों तथा परंपराओं को तर्क की कसौटी पर रखकर उसके गले सड़े अंगों को उसके पृथक कर दिया और संशोधित विचारों परंपराओं को बल पर उन्होंने पुनः अपने धर्म को गतिशील बना डाला। यानी कि अब देखिए धर्म में कोई कमी थी तो उसमें सुधार करने की बात हुई है, ऐसा नहीं रहा है कि पूरे धर्म को ही छोड़ दिया, तो उसमें सुधार करके आगे बढ़ा गया। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और सबसे पहले brahmo samaj के बारे में, और आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके उठा के देखिए, brahmo samaj से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे गए और पूछे जाएंगे, आगे भी पूछे जाएंगे। तो इसके बारे में धार्मिक तथा सामाजिक आंदोलन के जनक raja ram Mohan roy थे। कौन थे? raja ram Mohan roy. इनका जन्म बंगाल के राधानगर नामक स्थान पर एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उन पर पाश्चात्य संस्कृति का अत्यधिक प्रभाव पड़ा। एक तरह से आप कहिए अंग्रेजों का, अंग्रेजे, अंग्रेजों की जो संस्कृति थी उसका प्रभाव पड़ा और उनको भारत का पहला आधुनिक व्यक्ति कहा जा सकता है। उन्हें भारत का पहला आधुनिक व्यक्ति कहा जा सकता है। और आप देखेंगे उनको भारत का पहला आधुनिक व्यक्ति कहा जा सकता है। वह हिंदू समाज को रूढ़ियों और अंधविश्वासों से मुक्त करना चाहते थे और इस हेतु उन्होंने 1828 में, कब? 1828 में brahmo samaj की नामक संगठन, एक संगठन की स्थापना की और एक ईश्वर को मानने और मूर्ति पूजा का विरोध करने वाले इसके सदस्य बन सकते थे। यानी कि एक ही ईश्वर, वरना आप देखिए कि हमारे देश में अलग-अलग लोग अलग-अलग ईश्वर को मानते हैं, तो उस समय भी यही व्यवस्था थी। और आप देखेंगे कि उनके कार्य, कार्य को देवेंद्र नाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन ने आगे बढ़ाया। केशव चंद्र के प्रयत्नों से इसका भारत के अन्य अनेक भागों में प्रचार हुआ। raja ram Mohan roy के सामाजिक विचार और सुधार इस प्रकार थे। क्या थे? raja ram Mohan roy सती प्रथा के घोर विरोधी थे। जो सती प्रथा होती थी ना, सती, उसके आप देखिए घोर विरोधी थे। और आप देखेंगे कि और उनके प्रयत्नों के फलस्वरूप लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने बेंटिंक ने इस प्रथा को अठारह सौ उनतीस में गैरकानूनी घोषित कर दिया था। लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भी याद रखिएगा। इसमें आप देखिए कि raja ram Mohan roy की एक तरह से आप देखिए उनका ही प्रयत्न था और उन्हीं के कारण इसे इन्होंने आप देखिए कि घोषित कर दिया। और तत्कालीन समाज में बहुपत्नी विवाह प्रचलित था। बहुपत्नी विवाह कहने का मतलब है कि आप देखिए कि एक से ज़्यादा शादियां करना पुरुषों में, और आप देखिए कि उस समय लोग करते भी थे, दो तीन तीन शादियां करते थे। आज के समय में भी आप लोगों को देखने को मिल जाती हैं तो उस समय तो आप सोचिए कि क्या रहता होगा। और जिसे कुलीन प्रथा के नाम से भी जाना जाता था, raja ram Mohan roy ने उस पर कड़ा प्रहार करते हुए उसका तीव्र विरोध किया। उन्होंने शास्त्रों के माध्यम से यह सिद्ध कर दिया कि अधार्मिक और अव्यवहारिक है यह। कौन? बहुपत्नी। ये raja ram Mohan roy की, देखिए देख रहे होंगे आपको। raja ram Mohan roy अंग्रेजी शिक्षा के पक्षधर थे। किसके? अंग्रेजी शिक्षा के पक्षधर थे। वो अंग्रेजी शिक्षा को अच्छा मानते थे। उन्हीं के प्रयत्नों से ब्रिटिश सरकार ने अंग्रेजों अंग्रेजी को औपचारिक रूप से प्रशासन की भाषा घोषित किया और वे सभी धर्मों को समान मानते थे। उनका मानना था कि सभी धर्मों का मौलिक दर्शन एक है, उसमें कोई भेदभाव नहीं है। और अभी भी अगर आप लोग सभी धार्मिक ग्रंथों को पढ़ें ना, तो आप देखिए उनका भी उद्देश्य एक ही रहेगा, मानव कल्याण, इंसानियत, मानवता। लेकिन आप देखिए कि क्या है, आजकल के धर्मगुरु भी अजीब अजीब हैं, वो अलग ही परिभाषा बता देते हैं। और आप देखिए अशोक को आप लोगों ने पढ़ा होगा इतिहास में, वो आप कहते हैं कि सभी धर्मों की आप देखिए सम्मान की बात करता है। अगर आप दूसरे के धर्म का सम्मान करेंगे तो वो सामने वाला आपके धर्म का सम्मान करेगा। और आप देखिए सबका मालिक एक, यानी कि आप अलग अलग रूपों में मान सकते हैं, लेकिन आप देखिए कि है तो एक ही ऊपर वाला। raja ram Mohan roy ने जिस समाज की कल्पना कल्पना की थी उस समाज में अंधविश्वास, रूढ़िवादिता और जातिभेद, छुआछूत आदि का कोई स्थान ना था। और राम मोहन राम मोहन राय प्राच्य और पाश्चात्य चिंतन के संश्लिष्ट रूप के प्रतिनिधि थे। राम मोहन राय संस्कृत, फारसी, अरबी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, ग्रीक, हिब्रू सहित एक दर्जन से अधिक भाषाएं जानते थे। और आप देखिए वो पढ़े लिखे थे, इसलिए इतना सोच पा रहे थे। और राम मोहन राय ने युवावस्था में वाराणसी में संस्कृत साहित्य और हिंदू दर्शन, पटना में कुरान और फारसी तथा अरबी साहित्य का अध्ययन किया। मूल बाइबल का अध्ययन करने के लिए उन्होंने ग्रीक और हिब्रू भाषाएं सीखी। एकेश्वरवाद में अपनी आस्था के दावे को प्रमाणित करने के लिए उन्होंने वेदों, पांच वेद प्रमुख उपनिषदों के बंगला अनुवाद विकसित किए। राम मोहन राय आधुनिक शिक्षा के सबसे प्रारंभिक विचारकों में से एक थे। और आप देखिए हमें आखिर अपनानी तो आधुनिक ही शिक्षा पड़ी, विज्ञान को ही पढ़ना पड़ रहा है। आप देखिए कितना भी हम लोग उस समय इसका विरोध करते रह रहे हों। ऐसा कहा जाता है, देखिए अब कितना सही कहा जाता है कितना गलत, कि जब हमारे यहाँ कंप्यूटर का युग आया, मोबाइल की बात हुई, तो आप देखिए उस समय लोग, कुछ लोग इसका विरोध कर रहे थे। और आज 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 आप देखिए मोबाइल और कंप्यूटर के बिना कितना क्या है। raja ram Mohan roy को भारतीय पुनर्जागरण का मसीहा, ये भी आप लोग रखिए, याद रखिएगा, वनडे एग्जाम में पूछा जा सकता है।
भारतीय पुनर्जागरण का मसीहा किसे कहा जाता है? raja ram Mohan roy को। अतीत और भविष्य के मध्य सेतु और भारतीय राष्ट्रवाद का जनक और आधुनिक भारत का पिता और योगदूत भी कहा जाता है। ये उनके उपनाम कह लीजिए या उन्हें इन नाम से भी जाना जाता है। राम मोहन राय को राय की उपाधि बंगाल के नवाब और राजा की उपाधि उत्तरवर्ती मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने प्रदान की थी। ये भी कई बार पूछ लेता है कि ये उपाधि किसके द्वारा दी गई थी, ये उपाधि किसके द्वारा दी गई थी। राय की उपाधि बंगाल के नवाब द्वारा और राजा की उपाधि मुगल बादशाह अकबर द्वितीय के द्वारा। 1828 में raja ram Mohan roy ने brahmo samaj की स्थापना की। raja ram Mohan roy ने 1815 में आत्मीय सभा और 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की। raja ram Mohan roy ने संवाद कौमुदी नामक समाचार पत्र का संपादन भी किया। फारसी भाषा में इन्होंने मिरातुल अखबार का भी प्रकाशन किया। संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार। अठारह अठारह सौ नौ में raja ram Mohan roy की फारसी भाषा की पुस्तक तुहफात उल मुवाहिदीन हिदीन एकेश्वरवादी को उपहार का प्रकाशन भी हुआ। ये 1822 में राय की एक और पुस्तक हिंदू उत्तराधिकारी नियम का प्रकाशन भी हुआ। तो ये भी याद रखिए 1822 पे। और आप देखेंगे कि क्या raja ram Mohan roy ने प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस, एकेश्वरवादी का उपहार, शांति और खुशहाली का मार्ग नामक पुस्तकों की रचना की। राय को इंग्लैंड में सम्राट से मुगल बादशाह को मिलने वाली पेंशन की मात्रा को बढ़ाने की पर बातचीत करनी थी। यहीं पर ब्रिस्टल में 27 सितंबर 1833 को राय की, raja ram Mohan roy की डेथ हो गई थी। ठीक है, raja ram Mohan roy की मृत्यु के बाद 10 वर्षों तक brahmo samaj को द्वारका नाथ टैगोर ने अपना नेतृत्व प्रदान किया। कई बार ये पूछ लेता है कि इससे कौन-कौन से लोग जुड़े रहे हैं brahmo samaj से, तो द्वारका नाथ टैगोर भी जुड़े रहे हैं। द्वारकानाथ के बाद देवेंद्र नाथ और फिर आचार्य केशव चंद्र सेन ने भी brahmo samaj का नेतृत्व किया। सुभाष चंद्र बोस ने raja ram Mohan roy को योगदूत की उपाधि से सम्मानित किया था। राज राम मोहन राय के सहयोग से डेविड हेयर ने 1817 में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। 1817 में कहाँ? कलकत्ता में। राम मोहन राय ने 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की, जिसमें भारतीय विद्या और पश्चात सामाजिक और भौतिक विज्ञान की पढ़ाई की सुविधा उपलब्ध थी। बंगाल में बंगला को बौद्धिक संपर्क का माध्यम बनाने के लिए बंगला व्याकरण का एक पुस्तक की रचना की। उन्होंने कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को खत्म करने और भारतीय वस्तुओं पर से भारी निर्यात शुल्क को हटाने, उच्च सेवाओं के भारतीकरण, कार्यपालिका और न्यायपालिका को एक दूसरे से अलग करने और जूरी के जरिए मुकदमों की सुनवाई और भारतीय यूरोप वासियों के बीच न्यायिक समानता की मांग भी की थी राम मोहन राय, raja ram Mohan roy ने। डच घड़ी साज डेविड हेयर और स्कॉटिश धर्म प्रचारक अलेक्जेंडर डफ ने शिक्षा के क्षेत्र में राम मोहन राय की बड़ी सहायता की थी। और देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। किसने? देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी। अठारह सौ पैंसठ में brahmo samaj पहली बार विभाजित हुआ।
अठारह सौ पैंसठ में देवेंद्रनाथ टैगोर का गुट आदि brahmo samaj और आचार्य केशव का गुट अपने समाज को भारतीय brahmo samaj, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। brahmo samaj का पहली बार विभाजित हुआ अठारह सौ पैंसठ में, और जो देवेंद्र नाथ का गुट था इसे आप लोग आदि brahmo samaj के नाम से, और आचार्य केशव का गुट समाज को आप लोग ब्रह्म, भारतीय brahmo samaj कहने लगे। और brahmo samaj में द्वितीय विभाजन के बाद साधारण brahmo samaj की स्थापना हुई थी, अठारह सौ अठहत्तर की बात है। और अठारह सौ इकहत्तर में आचार्य केशव की प्रेरणा से मद्रास में श्री धरालू नायडू ने वेद वेद समाज की स्थापना की और कालांतर में दक्षिण brahmo samaj कहा गया इसे। प्रार्थना समाज की स्थापना बंबई में आचार्य केशव की प्रेरणा से अठारह सौ सड़सठ में डॉक्टर आत्माराम पांडु रंग और रानाडे महोदय ने की थी प्रार्थना समाज की, ठीक है, तो ये भी याद रखिए। Ishwar chandra Vidyasagar के बारे में जान लीजिए आप लोग। छब्बीस सितंबर अठारह सौ बीस को बंगाल की मेदिनीपुर जिले के बीर सिंह नामक गांव में एक ग्रामीण गरीब ब्राह्मण परिवार में जन्म हुआ विद्यासागर ने संस्कृत के अध्ययन कर फोर्ट विलियम कॉलेज में शिक्षा प्राप्त की और शिक्षा प्राप्ति के बाद भी संस्कृत कॉलेज के प्राचार्य यानी कि अध्यापक बन गए। बाद में उन्होंने विद्यालय निरीक्षक के पद पर भी काम किया। उनके द्वारा किए गए कार्यों को इस तरह से आप देख सकते हैं। विद्यासागर ने संस्कृत पढ़ाने के लिए नई तकनीक विकसित की। उन्होंने एक बंगला वर्णमाला लिखी जो आज तक इस्तेमाल में आती है। उन्होंने संस्कृत कॉलेज के दरवाजे गैर ब्राह्मण विद्यार्थियों के लिए खोल दिए गए, यानी कि अभी आप देखिए कि केवल ब्राह्मण संस्कृत पढ़ सकते थे, अब इन्हें भी संस्कृत कॉलेज के दरवाजे अब गैर ब्राह्मणों के लिए भी खोल दिए गए। उन्होंने एशियाटिक सोसाइटी के लिए माधवाचार्य रचित सर्वदर्शन संग्रह, रघुवंशम और कीर्तार्जुनीयम का संपादन किया। संस्कृत भाषा में उन्होंने व्याकरण कौमुदी, शकुंतला और उपक्रमणिका की रचना की। उन्होंने स्त्री शिक्षा के क्षेत्र में महान योगदान दिया। जेडी बेथून ने बंगाल में स्त्री शिक्षा की नींव डाली और जिसको आगे बढ़ाने का कार्य Ishwar chandra Vidyasagar ने किया। और स्कूल के सरकारी निरीक्षक की हैसियत से उन्होंने पैंतीस बालिका विद्यालय की स्था विद्यालयों की स्थापना की और बेथून स्कूल के मंत्री की हैसियत से वे उच्च नारी शिक्षा के अग्रदूतों में से थे। बेथून स्कूलों की शिक्षा आप देखेंगे अठारह सौ उनचास में कलकत्ता में हुई थी। कब? अठारह सौ उनचास में कलकत्ता में हुई थी। और उन्होंने विधवा विवाह का प्रचार और समर्थन किया और उनके प्रयत्नों से जुलाई अठारह सौ छप्पन में हिंदुओं में पुनर्विवाह ने कानूनी रूप धारण कर लिया। उन्होंने बहु विवाह के विरुद्ध आंदोलन भी छेड़ दिया। उन्होंने बहु विवाह के विरुद्ध दो पुस्तकें भी लिखी जिसमें शास्त्रीय आधार पर यह सिद्ध किया कि बहु विवाह हिंदू धर्म के विरुद्ध है, यानी कि एक से ज्यादा विवाह करना। प्रार्थना प्रार्थना समाज की बात करें तो सन अठारह सौ सड़सठ में केशव चंद की प्रेरणा से, किसकी? केशव चंद की प्रेरणा से बंबई में प्रार्थना प्रार्थना समाज की स्थापना डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग और एम जी रानाडे ने की और इसके सदस्यों में प्रमुख थे आर जी भंडारकर और महादेव गोविंद रानाडे भी थे। और प्रार्थना समाज में धार्मिक उलझनों में पढ़ने के स्थान पर समाज सुधार, क्या? समाज सुधार समाज सुधार पर जोर दिया गया। उन्होंने अंतरजातीय विवाह और खानपान खानपान, विधवा विवाह, स्त्री उद्धार, अछूत उद्धार आदि क्षेत्रों में सुधार किया। और रनाडे ने सन अठारह सौ इकसठ में विधवा विवाह संघ की स्थापना की और दक्षिण शिक्षा समिति के कार्यों को उन्होंने आगे बढ़ाया। वे हिंदू रूढ़िवादियों से टक्कर नहीं लेना चाहते थे, अपितु शिक्षा और समझाने बुझाने पर बल दिया उन्होंने। समाज सुधार में उनके प्रमुख उद्देश्य जाति पाति का विरोध, पुरुषों और स्त्रियों के विवाह की आयु में वृद्धि, बुद्ध विधवा पुनर्विवाह, स्त्री शिक्षा। और आप सभी जानते हैं कि जब शिक्षा शिक्षित होगा, जागरूक होगा समाज, तो वो अपने आप सुधार करने की स्थिति में आ जाता है। एम जी रानाडे को पश्चिमी भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। एम जी रानाडे को अठारह सौ इकहत्तर में राणाजी रानाडे ने सार्वजनिक सभा समाज की स्थापना की। इन्हें महाराष्ट्र का सुकरात भी कहते हैं आप लोग। एम जी रानाडे ने शुद्धि आंदोलन को प्रारंभ किया जिसमें अखिल भारतीय स्वरूप प्राप्त हुआ। रानाडे ने एक आस्तिक को धर्म में आस्था नामक पुस्तक भी लिखी। और रानाडे की सामाजिक सुधार कार्यों में विष्णु शास्त्री और धोंदो केशव कर्वे ने सहयोग प्रदान किया। कर्वे के सहयोग से रानाडे ने अठारह सौ सड़सठ में विधवा आश्रम संघ की स्थापना की थी। और भारतीयों में शिक्षा के प्रसार और अज्ञानता के विनाश के उद्देश्य से रानाडे ने अठारह सौ चौरासी में दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना भी की थी। और इसी सोसाइटी को कालांतर में पूना फर्ग्यूसन कॉलेज नाम दिया गया। और डी के कर्वे ने उन्नीस सौ छह में बम्बई में इंडियन वीमेंस यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी, तो ये भी याद रखिएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती और आर्य समाज, इस पर भी बात कर लेते हैं। आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म काठियावाड़ के टंका टंकारा गांव में हुआ था। उनका बचपन का नाम मूल शंकर था। ये कई बार आप देखिए बचपन का नाम भी पूछ लेता है, तो क्या था? मूल शंकर था। इक्कीस साल की, क्या इक्कीस साल की अवस्था में मूल शंकर ने गृह त्याग दिया, यानी कि घर त्याग दिया। क्या कर दिया? घर छोड़ दिया। और आप देखेंगे कि स्वामी पूर्णानंद ने इन्होंने संन्यास की दीक्षा ली और जिन्होंने इनका नाम स्वामी दयानंद सरस्वती रखा, जबकि इनके आध्यात्मिक गुरु ब्रजानंद स्वामी थे। वह संस्कृत के विद्वान और एक संन्यासी थे। उन्होंने अप्रैल 1875 में आर्य समाज की स्थापना बंबई में की। बाद में इसका मुख्यालय लाहौर स्थानांतरित कर दिया गया था और बाद में इसका मुख्यालय लाहौर स्थानांतरित किया गया और जहां raja ram Mohan roy ने पुनर्जागरण के लिए पश्चिम की ओर देखा, वहीं स्वामी दयानंद ने भारत के गौरवपूर्ण अतीत से प्रेरणा की प्राप्त की और वह वैदिक काल के शुद्ध हिंदू धर्म को पुनः स्थापित करना चाहते थे। इसलिए उनका नारा था कि वेदों की ओर लौटो, लौट चलो। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिया है, तो इस पर भी आपको ध्यान देना चाहिए। ये पूछ लेता है कि वेदों की ओर लौट चलो, ये नारा किसने दिया था? तो ये आपको याद रखना होगा किसने दिया था। ये दिया था आपके सरस्वती साहब ने, स्वामी दयानंद सरस्वती साहब ने। उन्होंने वेदों के अतिरिक्त, उन्होंने वेदों के अतिरिक्त किसी अन्य धार्मिक ग्रंथ को मान्यता नहीं दी। पुराणों पर आधारित धर्म पर उनका विश्वास नहीं था, क्योंकि उनकी मान्यता थी कि स्वार्थी लोगों ने अपने व्यक्तिगत लाभों और स्वार्थों के कारण धर्म का रूप बिगाड़ दिया है। और ये आप देखेंगे बिल्कुल सही भी है। दयानंद के इस आंदोलन को पंजाब में सबसे अधिक सफलता मिली और आप देखेंगे उन्होंने शुद्धि आंदोलन चलाया और जिसका उद्देश्य गैर हिंदुओं को हिंदू बनाया जाए, बनाना था। इस आंदोलन के कारण आर्य समाज का रूप अर्धसैनिक और आक्रामक आक्रामक हो गया और पुनरुत्थान का पक्ष लेने के बावजूद स्वामी जी ने रूढ़िवादिता का समर्थन नहीं किया। उन्होंने जाति व्यवस्था और बाल विवाह प्रथा का विरोध किया और उन्होंने स्त्री शिक्षा और विधवा विवाह को प्रोत्साहन दिया। उनकी शिक्षाओं और विचारों ने लोगों को में राष्ट्रीयता की भावना को कूट कूट कर भर दिया। ऐसा नहीं कि दया, स्वामी दयानंद सरस्वती वेदों की बात कर रहे हैं तो वो पुरानी पद्धति की बात करने लगे, सती प्रथा की बात करने लगे, बाल विवाह की बात करने लगे। उन्होंने भी इसका विरोध किया। आप देखिए, और आर्य समाज ने शिक्षा के क्षेत्र में अमूल्य कार्य किए। समाज सुधार की दिशा में स्वामी जी ने चातुर्वर्ण व्यवस्था को व्यवस्था को जन्म के बदले कर्म के आधार पर समर्थन किया। आप देखिए कि अब उनकी क्या बात हो रही है। समाज सुधार में स्वामी जी ने चतुर्थ वर्ण व्यवस्था को जन्म के आधार पर, अभी क्या था कि आप अगर जिस परिवार में जन्म ले रहे हैं तो उसी के परिवार के आप देखिए एक तरह से कहलाने लगेंगे। और इसमें क्या कर्म के आधार पर आपके कर्म कैसे हैं उस हिसाब पर आप देखिए कि आपको व्यवस्था में रखा जाने लगा। और आप देखेंगे कि स्वामी दयानंद सरस्वती ऐसे प्रथम सुधारक थे जिन्होंने शूद्र व स्त्री को वेद पढ़ने, उच्च शिक्षा प्राप्त करने और यज्ञोपवीत धारण करने के पक्ष में आंदोलन भी किया। और अठारह में दयानंद ने झूठे धर्मों का खंडन करने के लिए पाखंड खंडनी पताका लहराई। वैलेंटाइन पैलेंटाइन चिरोल ने अपनी पुस्तक इंडियन अनरेस्ट में आर्य समाज को भारतीय अशांति का जन्मदाता कहा, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। और आप देखेंगे कि अठारह सौ बानवे तिरानवे में आर्य समाज में दो गुट में बट गया, जिसमें एक गुट पश्चात शिक्षा का विरोधी था और दूसरा पश्चात शिक्षा का समर्थक था। और पश्चात शिक्षा के विरोधी में स्वामी सिद्धानंद, लेखराम, मुंशीराम प्रमुख थे। और इन लोगों ने 1902 में गुरुकुल की स्थापना हरि हरिद्वार में की। और पश्चात शिक्षा के समर्थकों में हंसराज और लाला लाजपत राय थे। इन लोगों ने दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज अठारह सौ छियासी में लाहौर में स्थापना की। और आप आजकल तो आप देख रहे हैं गुरुकुल में भी साइंस पढ़ाई जाने लगी है, समझ रहे हैं आप लोग, लेकिन वो समय अलग ही था। आर्य समाज उसका लक्ष्य। आर्य समाज आंदोलन भारत में बढ़ते पाश्चात्य प्रभाव की प्रतिक्रिया के रूप में सामने आया था, जिसके संस्थापक दयानंद सरस्वती थे और जिन्होंने वेदों की महत्ता को पहचान पहचानने और हिंदू धर्म की प्रतिष्ठा को बनाए रखने का आह्वान किया। और आर्य समाज ने बीसवीं सदी की धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। आर्य समाज का उद्देश्य वेदों की सर्वोच्चता, पुनर्जन्म और तथा कर्म के सिद्धांत में विश्वास की भावना आदि को प्रतिस्थापित करना था। साथ ही इनके इसके माध्यम से हिंदू धर्म और समाज में फैली कुरीतियों को दूर करने का भी प्रयास किया गया। और इसमें आप देखें बहुदेववाद, मूर्ति पूजा, धार्मिक कर्मकांड, पुरोहितीय क्या पुरोहितीय पुरोहितीय आधिपत्य को समाप्त करने का उद्देश्य रखा गया। साथ ही जाति प्रथा, अज्ञानता, बाल विवाह, दहेज प्रथा, पर्दा प्रथा आदि की भी आलोचना की गई। विदेश यात्रा, विधवा विवाह, नारी शिक्षा आदि को अपना समर्थन दिया इन्होंने। और इसका एक बहु प्रमुख उद्देश्य शुद्धिकरण और धर्म परिवर्तन द्वारा अन्य व्यक्तियों को हिंदू समाज में पुनर् शामिल करना भी था। और यह हिंदू धर्म का सुधारवादी आंदोलन था, जिसका मुख्य उद्देश्य प्राचीन वैदिक धर्म को की शुद्ध रूप से पुनः स्थापना करना। आर्य समाज के अगर आप देखें तो दस प्रमुख सिद्धांत थे। कौन कौन से, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। इसमें आप देखेंगे वेद ही ज्ञान के स्रोत और अतः वेदों का अध्ययन आवश्यक की बात की गई है। वेदों के आधार पर मंत्र पाठ की बात की गई है। मूर्ति पूजा का खंडन, तीर्थ यात्रा, अवतारवाद का विरोध, कर्म पुनर्जन्म, आत्मा के बारंबार जन्म लेने पर विश्वास। और आप देखिए कि एक ईश्वर में विश्वास जो निरंकारी है, और स्त्रियों की शिक्षा को प्रोत्साहन, बाल विवाह, बहु विवाह का विरोध किया गया। कुछ विशेष परिस्थितियों में विधवा विवाह का समर्थन किया गया। हिंदी व संस्कृत भाषा को प्रसार को प्रोत्साहन दिया गया। और आप देखेंगे दयानंद सरस्वती दयानंद सरस्वती की पुस्तकें, सत्य प्रकाश, ये पुस्तकें भी याद रखिए, कई बार पूछ लेता है इनसे। पाखंड खंडन, वेद भाष्य भूमिका, ऋग्वेद भाष्य, अद्वैत मत खंडन, पंच महा महायज्ञ विधि और वल्लभाचार्य मत खंडन, तो ये भी याद रखिएगा। फिर रामकृष्ण मिशन आते हैं। रामकृष्ण परमहंस कलकत्ता के निवासी थे और उन्होंने विभिन्न धर्मों के सिद्धांतों का अध्ययन करके यह समझ लिया था कि सभी धर्मों का सार एक है और उनके विचार अनुसार सभी धर्मों के उद्देश्य समान हैं और सभी एक ईश्वर की प्रार्थना भिन्न भिन्न नामों से करते हैं। और उनके एक शिष्य स्वामी स्वामी विवेकानंद, जिनका आप देखते हैं कि नरेंद्र नाथ बचपन का नाम था, ये भी कई बार पूछ लेता है, ने अपने गुरु के आदर्शों तथा विचारों को क्रियान्वित करने के लिए अठारह अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। कब? अठारह सौ संतानवे में। विवेकानंद का व्यक्तित्व आकर्षक था और उनके प्रवचन को एक बार जो सुन ले सुन लेता था वह उससे उनसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाता था। वह पश्चात प्रगति को भारत की आध्यात्मिक पृष्ठभूमि से जोड़ देना चाहते थे और विवेकानंद भारत के अतीत में गौरव का अनुभव करते थे और उनका दृष्टिकोण आधुनिक था। उन्होंने महात्मा गांधी के पूर्व ही लोगों को निर्भीक निर्भीकता का पाठ पढ़ाया। उन्होंने अस्पृश्यता का विरोध किया, लोक उद्धार के लिए उत्साह प्रकट किया। जो आप संविधान में अस्पृश्यता की बात करते हैं ना, संविधान के मौलिक अधिकार में आर्टिकल सत्रह में, अनुच्छेद सत्रह में उसी की बात हो रही। उनकी प्रेरणा से रामकृष्ण मिशन ने समाज सेवा की एक बेहद योजना बनाई और इस मिशन ने स्कूल, कॉलेज, अस्पताल खुलवाए। और आप देखें बाढ़ और अकाल के समय इस संस्था ने प्रभावित लोगों की सेवा की। और विवेकानंद की प्रबल इच्छा थी कि हिंदू धर्म की महानता के पुनरुत्थान और मातृभूमि की महानता को स्थापित करने के लिए सुधारकों को विदेश में जाना, विदेश में कहा? विदेश में जाना चाहिए। हिंदू दर्शन तथा आध्यात्मिकता से संसार को जीत लेना चाहिए। उन्होंने निर्भीक होकर घोषित किया कि वे वेदांत को पूर्ण मानवता का धर्म बनाना, बनाया जाना चाहिए। उनके प्रवचनों के तरुण भारत में आत्मविश्वास उत्पन्न हुआ। उन्होंने पिछड़े हुए और निराश समुदाय के लिए टॉनिक का काम किया। सन अठारह सौ चौरानवे में शिकागो में, ये भी आप लोग याद रखिएगा, सन अठारह सौ चौरानवे में शिकागो में हुए सर्वधर्म सर्वधर्म सम्मेलन में विवेकानंद ने सम्मेलन में भाग लिया था। कहाँ? शिकागो में। तो ये भी याद रखिएगा, सर्वधर्म सम्मेलन, सर्वधर्म सम्मेलन, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। ये आपको बता दूं, देखिए अठारह सौ तिरानवे में हुआ था यो सम्मेलन आयोजित हुआ था अठारह सौ तिरानवे में। अठारह सौ चौरानवे गलत है, कभी-कभी डेट छप जाती है, गलत हो जाती है, तो इस पर ध्यान नहीं देना है ज़्यादा। फिर आप देखेंगे कि अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में हुए सर्वधर्म सम्मेलन में विवेकानंद ने सम्मेलन में भाग लेने वाले सभी सदस्यों को प्रभावित किया। उन्होंने सोचने के लिए बाध्य किया कि भारत में ईसाई पादरी भेजना एक बड़ी मूर्खता है। और आप देखेंगे शिकागो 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 धर्म धर्म सम्मेलन में जाने से पूर्व भी नरेंद्रनाथ का नाम बदलकर महाराज खेतड़ी के सुझाव पर स्वामी विवेकानंद रख दिया गया था। क्या रख दिया गया था? विवेकानंद रख दिया गया था। तो ये भी है।
तो ये भी याद रखिएगा, छोटी छोटी बात है। अठारह सौ संतानवे में अमेरिका प्रवास से वापस आने के बाद स्वामी जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की और रामकृष्ण मिशन की कलकत्ता के बेलूर और अल्मोड़ा के मायावती नामक स्थान मायावती नामक स्थान पर मुख्यालय खोला गया। और स्वामी जी ने स्वामी जी ने अपनी पुस्तक में पुस्तक में मैं समाजवादी हूँ, मैं भारत के उच्च वर्ग ने अप, से अपने पद और सुविधाओं का परित्याग करते हुए निम्न वर्ग के साथ मेल जोल करने का आह्वान किया। और सुभाष चंद्र बोस ने स्वामी विवेकानंद के बारे में लिखा है कि जहाँ तक बंगाल का संबंध है, हम विवेकानंद को आधुनिक आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कह सकते हैं। स्वामी विवेकानंद ने मूर्ति पूजा, बहुदेववाद आदि का समर्थन किया और इन्हें 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संस्थापक कहा जाता है। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। एक आप लोगों ने थियोसोफिकल सभा के बारे में सुना होगा, इसके बारे में भी जान लीजिए। भारत में थी, थियासोफी आंदोलन रूसी महिला विला ब्लावट्स्की और अमेरिकी कर्नल आलकॉट द्वारा प्रारंभ किया गया था। इन दो नाम को आप लोग याद रखिएगा। और आर्य समाज के नियंत्रण पर इन्होंने मद्रास के निकट अड्यार में अपना मुख्यालय भी स्थापित किया था। और इस संगठन की स्थापना अमेरिका में की गई थी। कहाँ? अमेरिका में की गई थी। और वास्तव में यह आंदोलन यूरोपीय बस बस्तों में हिंदू धर्म का पुनरुत्थान था। और सन अठारह सौ तिरानवे में एनी बेसेंट भारत आकर इसकी सदस्य बनी। क्या बनी? सदस्य बन गई। और एनी बेसेंट, क्या? एनी बेसेंट के बेसेंट अठारह सौ तिरानवे में शिकागो के विश्व धर्म सम्मेलन में शामिल हुई थी। और उन्होंने हिंदू पुनरुत्थान के आंदोलन आंदोलन को अत्यधिक को अत्यधिक प्रोत्साहन दिया। और उनका विचार था कि भारत के प्राचीन धार्मिक आदर्शों के माध्यम से ही पुनरुत्थान संभव है। और इस हेतु बनारस में एक हिंदू केंद्रीय हिंदू विद्यालय की स्थापना की, जो आगे चलकर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के रूप में विकसित हुआ। देख लीजिए एनी बेसेंट। इस सभा के प्रभाव से दक्षिण भारत में अनेक सुधार हुए। थियोसोफिकल सभा के रूढ़िवादी परंपराओं के अनुसार हिंदू धर्म की व्याख्या की और प्राचीन भावना आप देखेंगे किन्वंतो विश्व मार्यम को साकार बनाने का प्रयत्न किया गया। और उत्तर भारत में अंग्रेजों की सत्ता स्थापित हो जाने के कारण मुस्लिम समाज के गौरव तथा आत्मसम्मान को गहरी चोट पहुंची और प्रशासन से पृथक हो गए और उनको उनको अंग्रेजी शासन तथा पाश्चात्य सभ्यता से घृणा थी। वे अंग्रेजों को संदेह की दृष्टि से देखते थे।
और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद उनकी स्थिति और शोचनीय हो गई और इधर मौलवियों ने अंग्रेजी शिक्षा को धर्म विरोधी घोषित करके उसका पाश्चात्य शिक्षा से वंचित कर दिया और जिसके कारण न केवल वे पिछड़ गए बल्कि बेरोजगार भी हो गए। बेरोजगार होने के कारण उनकी आर्थिक स्थिति भी बिगड़ गई और कालांतर में ये अपना सामाजिक स्तर बनाए रखने में असफल रहे। और आप देखें भारतीय समाज के अन्य वर्गों से बिछड़ गए और मुसलमानों में नवजागरण हिंदुओं की अपेक्षा धीरे धीरे आया, क्योंकि मुसलमान हमेशा यह समझते रहे कि वे भारत के शासक वर्ग से संबंधित हैं। वे खासकर अंग्रेजों के खिलाफ थे जिन्होंने राजनीतिक सत्ता उनसे छीन ली थी। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेज अंग्रेजों ने जो मुसलमान विरोधी नीति अपनाई उससे मुसलमानों में अंग्रेज विरोधी भावना पनपी। इस कारण मुसलमान भारत में अंग्रेजों द्वारा लाई गई नई संस्कृति और शिक्षा के संपर्क से बचते रहे। और आप देखें पुनर् पुरातन पंथी इस्लामी से जुड़े रहे। और 19वीं शताब्दी में मुसलमानों का एक वर्ग पाश्चात्य शिक्षा से प्रभावित हुआ, जिस मुसलमानों ने आधुनिक शिक्षा के प्रसार को बढ़ावा दिया। जिससे वहाबी आंदोलन, इसके बारे में भी जान लीजिए आप लोग। आप देखेंगे कि भारतीय मुसलमानों में सर्वप्रथम पाश्चात्य प्रभाव के विरुद्ध प्रतिक्रिया वहाबी आंदोलन के माध्यम से व्यक्त हुई। और साहेब अली ने आप देखेंगे 18वीं सदी में भारतीय मुसलमानों में प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने भारतीयों में हुई गिरावट पर चिंता प्रकट की और उन्होंने मुसलमानों के रीति रिवाज और मान्यताओं में आई कुरीतियों की ओर ध्यान दिलाया। उनके विचार के दो मुख्य पहलू थे। प्रथम, उन्होंने इस बात पर बल दिया कि इस्लाम धर्म के चार प्रमुख न्याय शास्त्रों में सामंजस्य स्थापित होना चाहिए, जिसके कारण आप देखें भारतीय मुसलमान आपस में विभाजित हैं। और दूसरा यह है कि उन्होंने धर्म में व्यक्तिगत अंतर्चेतना पर बल दिया और अंतर्चेत अंतर्चेतना से उनका तात्पर्य व्यक्ति की अपनी विवेचना से था। वली उल्लाह के विचारों को लोकप्रिय बनाने में सैयद अहमद बरेलवी की महत्वपूर्ण भूमिका मानी गई जाती है। उन्होंने इसे राजनीतिक रंग देने का प्रयत्न किया। प्रारंभ में आंदोलन पंजाब में सिख सरकार के विरुद्ध था। फिर आप देखेंगे अठारह सौ उनचास में पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के उपरांत इसका रुख अंग्रेजों के विरुद्ध हो गया। अलीगढ़ आंदोलन के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। किसके? अलीगढ़ आंदोलन के बारे में, इसके बारे में जान लीजिए। अठारह सौ सत्तावन के महान सैनिक आंदोलन के बाद ब्रिटिश सरकार के अंदर यह धारणा बन गई कि मुसलमान लोग षड्यंत्र रचने में अग्रणी हैं और 1860 और 1870 के वहाबी आंदोलन ने इसका इस धारणा की पुष्टि की। और 1870 के उपरांत डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की इंडिया मुस्लिम नाम की एक पुस्तक एक में एक सुझाव दिया गया कि मुसलमानों से समझौता करना सरकार के लिए फायदेमंद होगा। और 19वीं सदी के मुस्लिम सुधारकों में सर सैयद अहमद खान का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। और आप देखेंगे उन्नीसवीं सदी इसमें आप देखेंगे सैयद अहमद खां भी अंग्रेजों के संरक्षणवादी रुख का समर्थन करते थे और उनका मानना मानना था कि ब्रिटिश सरकार की संरक्षणवादी नीतियों से मुस्लिम समाज के उत्थान में सहायता मिलेगी। और उन्होंने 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 दास पिता को भी इस्लाम के विरुद्ध बतलाया और उन्होंने अपने विचारों का प्रचार भी आप देखेंगे एक पत्रिका तहजीब उल अखलाक सभ्यता और नैतिकता द्वारा किया। और परंतु उनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान कुरान पर टीका था और जिसमें आप देखें उन्होंने परंपरागत टीकाकारों की आलोचना की और समकालीन वैज्ञानिक ज्ञान के प्रकाश को में अपने मत प्रकट किए। उन्होंने 1875 में अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल स्कूल आरंभ किया 1875 में, जहां मुस्लिम धर्म के साथ साथ पश्चात ज्ञान विज्ञान के विषय में भी पढ़ाए जाते थे। और शीघ्र ही क्या शीघ्र ही आप देखेंगे अलीगढ़ मुसलमानों के धार्मिक और सांस्कृतिक पुनर्जागरण का एक केंद्र बन गया। आगे आगे चलकर यही केंद्र अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के रूप में जाना गया। अठारह में सैयद अहमद खान ने कलकत्ता में साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की और अलीगढ़ आंदोलन में इनके सहयोगी में चिराग अली, नजीर अहमद और आप देखेंगे कि अल्ताफ हुसैन हाली, मौलाना शिबली नोमानी आदि प्रमुख थे। फिर देवबंद देवबंद आंदोलन के बारे में भी सुना होगा, सुने हो कि नहीं सुने? और आप देखेंगे कि मुसलमान उलेमाओं ने जो प्राचीन मुस्लिम विद्या के अग्रणी थे देवबंद आंदोलन चलाया और यह एक पुनर्जागरण आंदोलन था जिसने दो मुख्य उद्देश्य थे: मुसलमानों में कुरान और हदीस की शुद्ध शिक्षा का प्रसार करना और विदेशी शासकों के विरुद्ध जिहाद की भावना को जीवित रखना। एक बात और बता दूं, इन आंदोलनों के उद्देश्यों को जरूर याद रखिएगा, कई बार प्रीलिम्स में भी बन जाता है। मुस्लिम उलेमा वर्ग ने मोहम्मद कासिम ननोतमी और रशीद अहमद गंगोही के नेतृत्व में देवबंद उत्तर प्रदेश के जिला सहारनपुर में एक विद्यालय की स्थापना की। और इस विद्यालय की स्थापना का मुख्य उद्देश्य मुस्लिम संप्रदाय के धार्मिक नेताओं को प्रशिक्षण देना था और विद्यालय के पाठ्यक्रम में अंग्रेजी शिक्षा तथा पाश्चात्य संस्कृति पूर्ण रूप से वर्जित थी और शिक्षा मौलिक इस्लाम धर्म में दी जाती थी और उद्देश्य यह था कि मुस्लिम संप्रदाय का नैतिक और धार्मिक पुनरुद्धार किया जाए। और यह आंदोलन अलीगढ़ आंदोलन की पूर्णतः विरुद्ध था, जो पाश्चात्य शिक्षा और अंग्रेजी सरकार की सहायता से मुसलमानों का कल्याण कर चाहता था। देवबंद विद्यालय विद्यार्थियों को सरकारी सेवा अथवा सांसारिक सुखों के सुख के लिए तैयार नहीं करता था, वो इस्लाम धर्म को फैलाने के लिए शिक्षा देता था।
इसके फलस्वरूप यहाँ भारत के भिन्न भिन्न भागों से, विदेशों से भी विद्यार्थी आने लगे और राजनीति में देवबंद शाखा ने अठारह सौ पचासी में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्वागत किया। अठारह सौ अठासी में देवबंद के उलेमा ने सैयद अहमद खां की बनाई गई संयुक्त भारतीय राजभक्त सभा और मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल सभा के विरुद्ध फतवा भी, धार्मिक आदेश भी जारी किया था। फतवा आप लोग जानते होंगे ना, धार्मिक आदेश, ठीक है, तो उसे भी याद रखिए। ये आप देखिए सामाजिक सुधार अधिनियम, इन्हें एक नज़र में इन्हें भी देख लीजिए। इनसे प्रीलिम्स में वनडे एग्जाम में क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं, जैसे SSC, Bank, Railway या राज्य स्तर पर आप देखते हैं शिक्षक भर्ती होती रहती है, दरोगा, एसआई, पुलिस, पोस्ट ऑफिस, जेल पहरी, आप देखते हैं ना, होते रहते हैं ना इस तरह के एग्जाम। सती प्रथा प्रतिबंध ये कब आया? अठारह सौ उनतीस की बात है। लॉर्ड विलियम बेंटिक इस समय गवर्नर जनरल था और सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया था। शिशुवध प्रतिबंध सत्रह सौ पचासी से अठारह सौ चार के बीच की बात है। वेलेजली इस समय गवर्नर जनरल था और शिशु हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था। हिंदू हिंदू विधवा पुनर्विवाह, ये आप देखेंगे कि अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग इस समय क्या था, गवर्नर जनरल था और विधवा विवाह की अनुमति दी गई थी इसमें। नेटिव मैरिज एक्ट अठारह सौ बहत्तर में नॉर्थ ब्रुक इस समय जनरल गवर्नर जनरल था। अंतरजातीय विवाह की बात हुई थी इसमें। एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे लैंसडाउन इस समय गवर्नर जनरल था। विवाह की आयु बारह वर्ष लड़की के लिए निर्धारित की गई थी। सोच सकते हैं कि पहले कितनी रही होगी। और शारदा एक्ट अठारह सौ उनतीस तो माफ करिए उन्नीस सौ तीस, इरविन इस समय आप देखिए क्या था, शारदा एक्ट, ये विवाह की आयु अठारह वर्ष लड़के के लिए निर्धारित कर दी गई थी, आप समझ सकते हैं। और दास पिता पर प्रतिबंध ये अठारह सौ तैंतालीस में एलन बरो इस समय आप देखिए कि क्या था, गवर्नर जनरल। और अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम द्वारा अठारह सौ तैंतालीस में दासता को प्रतिबंधित कर दिया गया था। ठगी प्रथा प्रतिबंध अठारह सौ तीस, इस समय लॉर्ड विलियम बेंटिक था, कर्नल स्लीमैन के समय। नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध और अठारह सौ चवालीस पैंतालीस में हार्डिंग प्रथा में इस समय क्या था, गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल, ठीक है। धार्मिक तथा सामाजिक सुधार आंदोलन जैसे आत्मीय सभा, आत्मीय सभा, ये बंगाल की बात हो रही है, raja ram Mohan roy और ज्योतिबा फूले इसके संस्थापक में शामिल थे। brahmo samaj बंगाल, ये आप देखेंगे raja ram Mohan roy. Hindu college Calcutta David Hare और आदि सम, brahmo samaj ये कलकत्ता केशव चंद्र सेन। साधारण brahmo samaj Calcutta Vishwanath Shastri. Brahmo Samaj of South India Madras Shri Dharalu Naidu. Tattvabodhini Sabha Bengal Devendra Nath Tagore, कौन? देवेंद्र नाथ टैगोर। प्रार्थना समाज महाराष्ट्र में, ये आप देखेंगे कि महादेव गोविंद रानाडे। आर्य समाज या बम्बई में स्वामी दयानंद सरस्वती। दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज पूरे भारत में हंसराज और लाला लाजपत राय। गुरुकुल हरिद्वार में स्वामी सिद्धानंद और आप देखेंगे स्वामी सिद्धानंद मुंशी राम लेखराम। रामकृष्ण मठ कलकत्ता में स्वामी विवेकानंद। थियोसॉफिकल सोसाइटी और अमेरिका में मैडम ब्लावट्स्की। थियोसल थियोसॉफिकल सोसाइटी अडयार मद्रास में madam Blavatsky. Central Hindu college Banaras में Annie Besant. Muslim Anglo Oriental school Aligarh में सैयद अहमद खां। देवबंद स्कूल सहारनपुर में मोहम्मद कासिम ननौतमी और अहमदिया आंदोलन कादिया पंजाब में गुलाम अहमद, कौन? गुलाम अहमद। फिर आप देखेंगे नामधारी आंदोलन ये पंजाब में और राम सिंह इससे जुड़े हुए थे। और राधा स्वामी सत्संग ये आगरा में शिवदयाल साहब इससे जुड़े हुए थे। रहनुमाई मजदायसन सभा ये बम्बई नौरोजी फरदोनजी दादा नौरोजी एस एस बंगाली इससे जुड़े हुए थे। यंग बंगाल आंदोलन बंगाल से हेनरी विवियन डेरोजियो इससे जुड़े थे। Mohammedan literary society Calcutta, scientific India patriotic associate Syed से सर सैयद अहमद खान इससे जुड़े हुए थे। और आप देखेंगे राजा मुंद्री सामाजिक सुधार आंदोलन दक्षिण भारत में वे वेर वीरेशलिंगम पांतुलु इससे जुड़े हुए थे। मानव धर्म सभा पश्चिम भारत में मंचाराम दुर्गा दा दुर्गाराम इससे जुड़े थे। और परमहंस मंडली 19वीं सदी में गोपाल हरिदेशमुख इससे जुड़े थे। दीनबंधु सार्वजनिक सभा ज्योतिबा ज्योतिबा फूले और कौन? ज्योतिबा फूले, ये भी नाम याद रखिए। विधवा आश्रम पूना में प्रोफेसर डी के कर्वे। भारतीय महिला विश्वविद्यालय बम्बई में प्रोफेसर डी के कर्वे। वायकॉम सत्याग्रह केरल में नारायण गुरु, एन कुमारन आसन, टी के माधव, के पी के पी केशव मेनन और गुरुवायूर सत्याग्रह केरल में के के केलप्पन। अखिल भारतीय अस्पृश्यता 1933 में Mahatma Gandhi. Depressed class mission society A B R Ambedkar.
और आत्मसम्मान आंदोलन दक्षिण भारत में E V Ramaswamy Naicker Periyar, justice party दक्षिण भारत मुदलियार टी के माधवन नायर पीटी इससे जुड़े हुए थे। तो इस तरह से आप देखिए कि आपका जो भारत में धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन चला है उसके बारे में बात कर ली हम लोगों ने। अगली क्लास में हम लोग भारत में जो राष्ट्रवाद का उदय हुआ और कांग्रेस की स्थापना हुई उस पर भी हम लोग बात करेंगे, विस्तार से जानेंगे उसके बारे में। और आपके कुछ सवाल हों, सुझाव हों तो आप लोग ज़रूर नीचे लिख सकते हैं, उन पर भी बात की जाएगी। ठीक है, चलिए तो आप लोग एंजॉय करते रहिए, हम लोग मिलते हैं आगे।